मैंने आदिवासी साहित्य और संस्कृति के ऊपर शोध काम किया और मैं Orisa गवर्नमेंट का एजुकेशन ऑफिसर था और उसी समय मैंने देखा कि Orisa में 22 परसेंट आदिवासी हैं और उसमें ऐसे आठ लाख बच्चे हैं जिनकी मातृभाषा उड़िया नहीं है, उन लोग की अपनी अपनी मातृभाषा है। द्राविड़ ऑस्ट्रिक भाषा गोष्ठी के बच्चे थे तो उनकी उनकी स्कूल में लिखना पढ़ना मुश्किल होता था उड़िया में तो उनको अपनी मातृभाषा में सीखने सिखाने के लिए एक अवसर प्रदान करना, एक क्षेत्र प्रस्तुत करने के लिए मैंने ये, ये सुझाव लिया कि मैं इनके इनके ऊपर ही मैं काम करूँगा, इनके मातृभाषा से उनको उड़िया भाषा सिखाऊंगा। और भारत की संविधान आर्टिकल 350 ए या यूनेस्को की 1953 का जो मातृभाषा संबंधित जो प्रावधान है, उसी सारे प्रावधान को मैं नज़र में रखते हुए एवं भारत की जो शिक्षा नीति है उसको नज़र में रखते हुए मैं इसी आठ लाख बच्चों को मातृभाषा में शिक्षादान देकर उनको द्वितीय भाषा उड़िया और तृतीय भाषा इंग्लिश सिखाने का प्रावधान किया। और ये प्रावधान 1996 से 2014 तक चली और इसमें लगभग डेढ़ लाख से दो लाख बच्चे इसमें पार्टिसिपेट किया और और टीचर्स भी ऐसे साढ़े चार हज़ार टीचर थे जो आ, स्कूल में मातृभाषा में बच्चों को क्लास वन से क्लास पाँच तक पढ़ाया। ये सिलसिला लगभग बीस पच्चीस साल चला और चलने के बाद ये देश में प्रथम था भारतवर्ष में कि मातृभाषा में बच्चों को शिक्षा देन देना Orisa 96 से शुरू किया था। और उसके बाद 2020 में जब भारत का नूतन शिक्षा नीति हुआ, उसी नूतन शिक्षा नीति में बहुभाषिक शिक्षा को Orisa का उदाहरण को मानते हुए भारत सरकार ने बहुभाषिक शिक्षा को बढ़ावा दिया। आज छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड ये सब राज्य में बहुभाषिक शिक्षा की विस्तार हुआ है। देखते हुए केवल मैं बहुभाषिक शिक्षा नहीं करता था, मैं आदिवासी भाषा और संस्कृति और उनके लोक साहित्य के ऊपर भी मैंने तीस साल तक काम किया है। मेरा मानना है कि बच्चों के पूर्व ज्ञान जो कहा जाता है वो गांव की ज्ञान है, लोगों की ज्ञान है और लोगों की ज्ञान को अगर स्कूल में नहीं लिया जाएगा तो बच्चों के पूर्व ज्ञान के साथ स्कूली नॉलेज जो है, क्लास के करिकुलर नॉलेज जो है, उसके साथ कोई संपर्क नहीं बैठेगा और बच्चे लोग उसमें ज़्यादा फायदा नहीं पाएंगे। तो स्कूली ज्ञान के साथ गांव के ज्ञान को जोड़ने का जो परंपरा है, जो महात्मा गांधी ने कहा था, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहा है, उसी चीज़ को नज़र में रखते हुए हमने कल्चरली सेंसिटिव करिकुलम या संस्कृति आधारित पाठ्यक्रम बनाया बच्चों के लिए और बच्चे लोग उसमें अपना अपना पूर्व ज्ञान को देख पाए और पढ़ना लिखना सीखे। तो इस हिसाब से देखा जाए तो Orisa का जो बहुभाषिक शिक्षा है वो एक संस्कृति आधारित भाषिक शिक्षा है जिसको कि सारे दुनिया पहचाना है।
जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ भाषा डोमिनेंट होते हैं, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, मंडारिन है या फ्रेंच या जर्मन है, वो भाषा डोमिनेंट लैंग्वेज है। और दूसरे कुछ भाषाएँ जिसका लिपि नहीं है या किताबें नहीं है या उनको बोलचाल में केवल अपने अपनी कबीले में चलते हैं, उसी भाषा को डोमिनेटेड लैंग्वेज कहा जाता है। तो जो डोमिनेंट लैंग्वेज और डोमिनेटेड लैंग्वेज का ये जो सिलसिला है, जिसमें कि भाषा की असमता होता है, कुछ लोगों को लैंग्वेज ऑफ पावर की क्षमता की भाषा कुछ लोग लेते हैं और कुछ लोग लोगों की जो भाषा होता है उसमें क्षमता नहीं होता है, लेकिन ज्ञान होता है लोगों की भाषा में, जीवन होता है, लोगों की स्वप्न होता है, कल्पना होता है। तो लोगों की भाषा को स्कूली शिक्षा में जब दिया जाए और लोगों की भाषा का और साहित्य का अगर अध्ययन करके यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में पढ़ाया जाए, तो इस देश का जो सामाजिक असमता है, सांस्कृतिक असमता है, उसको दूरी किया जा सकता है। मैं आज तक सारे भारत में बत्तीस भाषा में बहुभाषिक शिक्षा के ऊपर स्कूली शिक्षा को मैं उनकी भाषा और ज्ञान और संस्कृति को लेकर किताबें बनाया हूँ और काफ़ी राज्य में इसका चल रहा है। और मैं आशावादी हूँ कि ये जो मैं बीस पच्चीस साल काम किया, इस काम का प्रभाव आज अगले समय में भारत, केवल भारत नहीं, एशियन कंट्रीज में भी पड़ने वाला है। जरूरत है भूमि, भाषा और जीवन, ये तीन चीज चाहे जितने छोटे एरिया हो, जितना जितना बड़ा क्षेत्र हो, उनका एक अस्तित्व है। और अस्तित्व छोटों का अस्तित्व को खत्म करके बड़ा का अस्तित्व कभी नहीं रह सकता। इसलिए जो प्रयास ये होना चाहिए कि उनकी लोक साहित्य, उनके जीवन, उनका परंपरा, रीति नीति के ऊपर शोध होना चाहिए, उनके ऊपर किताब निकलना चाहिए, वो सब स्कूली और कॉलेज में पढ़ाना चाहिए और गांव में, गांव में और उसी भाषा क्षेत्र के एरिया में लोग अपने अपने भाषा संस्कृति को पुनर्जीवित करना चाहिए। देंगे। और ये पुरस्कार मेरा नहीं है, ये पुरस्कार सारे हमारे देश के जो भी जिसके वंचित भाषा, जिसको कि नीरवता की संस्कृति में थे, उन्हीं लोगों की भाषा और संस्कृति आज परिचिति मिला इस अवार्ड के कारण। मैं आधा आभार हूँ कि हमारे Orisa सरकार को, भारत सरकार को और बांग्लादेश सरकार को, जो कि Orisa सरकार और भारत सरकार ने मेरे को काम करने के लिए क्षेत्र दिया, और बांग्लादेश सरकार मेरे को और यूनेस्को, ये दोनों मिलके मेरा इस काम को सारे दुनिया में परिचय दिया। इस कारण मैं दोनों सरकार के और यूनेस्को के कर्म कर्मकर्ता को मैं अपना आभार व्यक्त करता हूँ।